प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने मंगलवार को देश को संबोधित किया जसमें उन्होंने लॉकडाउन को 3 मई तक बढ़ाने का एलान किया है कि भारत में लॉकडाउन को अब 3 मई तक और बढ़ाना पड़ेगा याने 3 मई तक हम सभी को हर देशवासी को लॉकडाउन में ही रहना हुगा राश्ट्र के नाम संबोधन में वो अपने मुँ और नाक को पारंपरि गमशिर से ढखे हुए नजर आए साथ ही पीए मोधी ने अपने संबोधन के दोरान देशवास्यों के सामने साथ बार हाथ चोड़े संबोधन के दौरान प्रधान मंत्री ने साथ बार हाथ चोड़ कर लोगों से सभी दिशान निर्देशों का पालन करने की विंती की पियमोधी ने कहा कि कोरोना वैश्विक महामारी के खिलाफ भारत की लड़ाई बहुत मजबूती के साथ आगे बढ़ सकती है आपकी तपस्या आपकी त्याग की वजह से भारत अब तक कोरोना से होने वाले नुकसान को काफी हद तक टालने में सफल रहा है आपको बता दे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मूधी ने राश्ट्र के नाम संबोधन के बाद ट्विटर पर अपनी डिस्प्ले पिक्चर यानी डीपी को बदल दिया है नई डीपी में वो मूध और नाक को सफेद और लाल रंग के गमशे से ढखे हुए नजर आ रहे हैं न्यूस टेस